नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी, आप लोग निरंतर प्रयास कर रहे हैं और करते भी रहें, तभी लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं, तभी लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। आज का वीडियो पब्लिश वीडियो है और आज हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो रीति काल में रीति मुक्त काव्यधारा की बात करने जा रहे हैं। इससे पहले जो वीडियो आप लोगों को दिया गया वो रीति काल का विकास हमने दिया, फिर उसके बाद रीति सिद्ध काव्यधारा की बात की, उसके बाद रीतिबद्ध काव्यधारा की बात की और अब हम लोग बात करने जा रहे हैं रीति मुक्त काव्यधारा। तो जिसमें से आज का जो रीति काल का जो ये वीडियो है उसमें से ये पहला वीडियो है जो पब्लिश होने जा रहा है, रीति मुक्त काव्यधारा। इसकी विस्तृत कक्षा होगी यहाँ पर, पूरा विस्तृत आप सुने। यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि आप बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं जो हमारे यहाँ पंद्रह नवंबर से चल रहा है, जिसमें कि हम लोग पहुंच चुके हैं रीतिकाल में और आज रीतिकाल समाप्त हो रहा है, रीति मुक्त काव्यधारा की बात करके इसे समाप्त करेंगे। तो जुड़ना चाहते हैं तो इस दिए गए नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं रीति मुक्त काव्यधारा। देखिए, रीति मुक्त काव्यधारा की जब हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कि रीतिकाल के ऐसे कवि जिन्होंने लक्षण ग्रंथ लिखने की परंपरा का पालन नहीं किया, वह कवि लक्षण ग्रंथों से मुक्त होकर रचना करते करते रहे और उन्हें रीति मुक्त कवि कहा गया, जिनमें प्रमुख हैं घनानंद, बोधा, आलम, ठाकुर, द्विजदेव। ये लोग रीति मुक्त काव्यधारा के तहत आते हैं। रीति मुक्त कवि अपनी अनुभूतियों की अभिव्यक्ति के लिए काव्य रचना करते हैं, आश्रयदाता की प्रशंसा के लिए नहीं। ठाकुर रीति कवियों के रूढ़िगत परिपाटियों की रचना करते हुए लिखते हैं कि डेल सो बनाए आए मेलत सभा के बीच, लोगन कवित की वो खेल करी जानो है। अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको बता देना चाहते हैं, कुछ दो चार लोग ऐसे भी हैं, दो चार लोगों का ऐसा भी कमेंट आया था, बहुत नहीं, बस दो मिनट का, एक मिनट का मुश्किल से समय लेंगे आपका। कह रहे सर आप बहुत डिटेल में चल रहे हैं और इतना विस्तृत आप चल रहे हैं, इतना विस्तृत करने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों का कमेंट आया था उनसे मेरा एक ही अनुरोध है कि इस मानसिकता से आप बाहर निकलें, क्योंकि विगत वर्ष की जो परीक्षाएं हुई हैं या अभी जो परीक्षाएं हुई हैं उनके पेपरों को आप देखें, उनके प्रश्नों को आप देखें कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब इसी वीडियो में मैं इतना डिटेल चल रहा हूं, मैं कुछ प्रश्न कर रहा हूं, क्या आपको पता है? प्रश्नों का जवाब अगर आपको पता है तो बिल्कुल आप वीडियो को ना देखिए, और अगर नहीं पता है तो अंत तक बने रहिए। ठाकुर ठसक का संपादन किसने किया?
फाग का धूम धड़ाका किसे पसंद नहीं था? रस के साक्षात अवतार किसे कहा जाता है? सूदन की किस रचना को जंगनामा कहा जाता है? वृंद सतसई में कुल कितने दोहे हैं? गिरधर ग्रंथावली का संपादन किसने किया? रीतिकाल के किस कवि को किस कवि ने महाभारत को दोहा चौपाई शैली में लिख डाला? शाहजहां के भरे दरबार में किसने सलावत खान की हत्या कर दी? आलम और शेख रंगरेजिन के पुत्र का क्या नाम था? लाल कवि का विष्णु विलास किस छंद में है? किसने कहा है रीतिकाल के बारे में कि हिंदी के रीतिकाल के कवि तो मानो राजाओं, महाराजाओं की कामवासना उत्तेजित करने के लिए रखे जाते हैं। किसने राजा को कविता सुनाया था? तब राजा ने खुश होकर कहा कि जो मांगना है वो मांगो, तो उस कवि ने कहा सुभान अल्लाह। किसने कहा था? बोधा की रचना जो इश्कनामा है उसका दूसरा नाम क्या है? रीति मुक्त के दो कवियों के नाम बताइए जिनकी प्रेमिका का नाम सुजान था। सेनापति को चोटी का कवि किसने कहा? घनानंद ग्रंथावली का संपादन किसने किया? घनानंद के पदों का संकलन सुजान सागर नाम से किसने किया? घनानंद के पदों का संकलन सुंदरी सुंदरी तिलक का संपादन किसने किया? आलमकेल की रचना आलम की रचना आलमकेली का प्रकाशन किसने करवाया? आलम का जब शेख रंगरेजिन से प्रेम हुआ उससे पहले ये ब्राह्मण ब्राह्मण थे और इनका मूल नाम क्या था? या निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित होने के बाद घनानंद का नाम क्या रखा गया? अगर ये सारे प्रश्न आपको पता है तो वीडियो बिल्कुल ना देखें आप इस वीडियो में, और नहीं पता है तो इस वीडियो को अंत तक देखें कि ये एक लाइन वाले जो प्रश्न होते हैं जब आप विस्तृत में पढ़ेंगे तभी आपको मिलेगा। तो खैर चलिए शुरू करते हैं और विस्तृत में देखिए जितना मैंने बताया इन सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इसमें मिलेंगे। तो जहां पर रूढ़िगत परिपाटियों की रचना रीतकाल रीतकाल के जो कवि हैं ठाकुर हैं, उन्होंने ये कहा कि डेल सो बनाए आए मेलत सभा के बीच लोग कवित्व की वो खेल करी जानो है। वहीं घनानंद कविता के प्रति दायित्व बोध रखने वाले सजग रचनाकार हैं। इन्होंने कहा लोग है लाग कवित्व बनावत मोह तो मेरे कवित्व बनावत। रीतिमुक्त कवियों का प्रेम वासनाजन्य व संयोग परक नहीं है। इनके प्रेम में शुद्ध शारीरिक आकर्षण के स्थान पर विरह की गरिमा है। इनका प्रेम एकनिष्ठ व सीधा है। सुजान के प्रेम में रत घनानंद कहते हैं कि अति सूधो स्नेह को मार्ग है जहाँ ने कुसयानप बांक नहीं। यहाँ पर ये देख रहे हैं, ये सारी पंक्तियां परीक्षा में पूछी जाती हैं। इन कवियों का प्रेम उदात्त व पीड़ा परक है।
इन कवियों का जो प्रेम है वो कैसा है? उदात्त है, पीड़ापरक है, स्थूल तथा क्रीड़ापरक नहीं है। इनके काव्य में विरह की प्रधानता प्रेम की तीव्रता को लक्षित करती है और इसी कारण आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या कहा है कि हिंदी के रीतिकाल के कवि तो मानो राजाओं महाराजाओं की काम वासना उत्तेजित करने के लिए रखे जाते थे, लेकिन रीति मुक्त में आप देख रहे हैं कि इस तरीके का कुछ भी नहीं है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है कि वागधारा बंधी हुई नालियों में प्रवाहित होने लगी। गौर से सुनिएगा, बहुत सारी चीज पीडीएफ में नहीं होती है, अलग से समझाई जाती है, सुने। वागधारा बंधी हुई नालियों में प्रवाहित होने लगी, जिससे अनुभव के बहुत से गोचर और अगोचर विषय रससिक्त होकर सामने आने से रह गए। ये किसने कहा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। तो यहाँ पर घनानंद ने कहा है, क्या कहा है कि यह कैसो संयोग न सूझ पड़े जो वियोग न क्यों हूँ बिछोहत हुए। तो इनके काव्य पर फारसी परंपरा का भी स्पष्ट प्रभाव स्पष्ट है। घनानंद व आलम फारसी के विद्वान कवि थे। इनके विरह पर फारसी शैली का प्रभाव स्पष्ट है। इनका विरह कहीं कहीं पर ऊहात्मक है, जो संवेदना कम, बेचैनी अधिक उत्पन्न करता है। किसके काव्य पर? तो घनानंद और आलम। घनानंद और आलम, ध्यान रखिएगा, ये घनानंद और आलम की जब बात होती है तो घनानंद के बारे में इसीलिए बच्चन सिंह ने कहा है। क्या कहा है बच्चन सिंह ने घनानंद के बारे में? गौर से सुने, फिर आगे बढ़ते हैं। घनानंद के बारे में बच्चन सिंह ने कहा कि वह रीति मुक्त काव्यधारा के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। न तथाकथित मर्यादा के बांध में उनका जीवन प्रवाह बंधने वाला था और ना ही रीति के बांध में उनकी कविता। जो कुछ उनके जीवन में है वही रचनात्मक स्तर पर कविता में है। ये बच्चन सिंह ने कहा है घनानंद के बारे में कि जो कुछ उनके जीवन में है वही रचनात्मक स्तर पर कविता में है। वह मन के राजा हैं। अब यहाँ पर एक चीज और आपको ध्यान रखना चाहिए, छोटे-छोटे प्रश्न जो बनते हैं एक लाइन वाले, पूछा जा सकता है कि घनानंद को किसने मन का राजा कहा है? तो बच्चन सिंह ने कहा है। उन्होंने अपने जीने की प्रणाली स्वयं चुनी और एक प्रमाणिक जिंदगी जी।
जिसने जीने की बंधी हुई प्रणाली को अस्वीकार कर दिया, वह भला रूढ़िग्रस्त काव्य परिपाटी को कैसे स्वीकार कर सकता है? यानी जो परंपरा से रूढ़िगत परिपाटी चली आ रही थी, उस परिपाटी को अस्वीकार कर दिया है किसने? घनानंद ने। ये किसने कहा? तो बच्चन सिंह ने कहा। ये वही घनानंद है जिसे रस के साक्षात अवतार के रूप में जाना जाता है। रीतिमुक्त कवियों को पांच वर्गों में विभक्त कर अध्ययन किया जाता है। एक तो रीतिमुक्त श्रृंगारी कवि। रीतिमुक्त श्रृंगारी कवि में घनानंद हैं, बोधा है, आलम है, ठाकुर हैं। वैसे रीतिमुक्त प्रबंधकार में लाल कवि हैं, सूदन हैं, सबल सिंह चौहान हैं। रीतिमुक्त सूक्तिकार में वृंद हैं, गिरधर दास हैं, घाघ हैं, वेताल हैं। रीतिमुक्त के पद्यकारों में अगर हम देखें तो पद्यकारों में ठाकुर का ठाकुर का भी नाम लिया जा सकता है पद्यकारों में। पद्यकारों में आप देखेंगे तो लाल कवि का भी नाम लिया जा सकता है, कविवर गिरधर राय का भी नाम लिया जा सकता है। रीतिमुक्त फुटकर कवि में जो फुटकर ग्रंथ लिखे हैं, उन फुटकर ग्रंथों में आप देखेंगे बनवारी का नाम लिया जा सकता है। बनवारी की कोई और रचनाएं नहीं मिलती हैं, उनके फुटकर कवि आपको फुटकर पद आपको मिलेंगे। तो इस तरीके से पांच भागों में विभाजित कर इसका अध्ययन किया जाता है। अब इसमें से एक एक की बात करते हैं। सबसे पहले घनानंद की बात करते हैं, जिनका जन्म सोलह सौ नवासी ईस्वी में और मृत्यु सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ। ये दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह के यहाँ मीर मुंशी थे और जाति के कायस्थ थे। एक सुजान नामक वेश्या से प्रेम करते थे। कौन? तो किसकी बात हम लोग कर रहे हैं? घनानंद की बात कर रहे हैं। बादशाह के द्वारा शहर से निकाल दिया गया इनको, घनानंद को निकाल दिया गया। क्यों निकाल दिया गया, उसका कारण क्या था? हुआ ये कि मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में जो ये मीर मुंशी के पद पर थे, तो ये अच्छी संगीत संगीत भी इनको आता था, अच्छा गीत गाते थे, अच्छे पद इन्होंने लिखे हैं। तो एक बार ये हुआ कि राजा के दरबार में कहा गया कि घनानंद बहुत अच्छा पद गाते हैं, तो इनको बुलाया गया और जब इनको बुलाया जाता है तो ये गाने से मना कर देते हैं। तो लोगों ने चुहलबाजी में कहा कि नहीं महाराज, अगर सुजान को बुलाया जाए तो ये जरूर गाएंगे। सुजान को बुलाया जाता है और सुजान की तरफ देखते हैं और पीठ मोहम्मद शाह के तरफ होता है, और इस पर इन्होंने गीत गाया। खैर बहुत खुश हुए मोहम्मद शाह, लेकिन उन्होंने इसे बेअदबी समझा और फिर इनको दरबार से निकाल दिया गया। जब दरबार से निकाला जाता है इनको, तो सुजान को ये बुलाने जाते हैं कि चलो तुम भी चलो। सुजान जाने से मना कर देती है।
तो यहीं से ये वृंदावन की ओर कूच करते हैं और वृंदावन जब जाते हैं तो निम्बार्क संप्रदाय के वैष्णव हो गए। निम्बार्क संप्रदाय के वैष्णव हो गए। जब निम्बार्क संप्रदाय के ये वैष्णव हो जाते हैं तो निम्बार्क संप्रदाय में यह प्रचलन था कि एक सांप्रदायिक नाम रखा जाता था। जो भी निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित होता था उसका एक सांप्रदायिक नाम रखा जाता था। तो जब इन्होंने निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षा ली तो इनका नाम बहुगुणी रखा गया। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है, जितने सारे प्रश्न पूछे हैं आप लोगों से वो देखेंगे कि यहाँ पर वो सारे प्रश्न आपको मिल जाएंगे। क्या नाम रखा गया? बहुगुणी नाम रखा गया। इनकी जो रचनाएं हैं, नादिर शाह का आक्रमण हुआ, उस आक्रमण के समय इनकी मृत्यु हो जाती है घनानंद की। इनकी रचना सुजान सागर, जिसे सुजानहित भी कहा जाता है, विरह लीला, वियोग केली, लोकसार, लोकसार, रस केलवल्ली, कृपाकांड, इश्क लता, ब्रज विलास, प्रेम पत्रिका, ये सारी इनकी रचनाएं हैं। ये सारी आप देखेंगे तो इनकी रचनाएं हैं। किसकी? घनानंद की। अब घनानंद की जो रचनाएं हैं, इन रचनाओं के बारे में अगर हम बात करें, लेकिन उससे पहले घनानंद की जो रचनाएं हैं उनका प्रकाशन किसने किसने किया है उसकी बात थोड़ी सी कर लेते हैं यहाँ पर हम लोग। घनानंद की सुंदरी तिलक, घनानंद आप यहाँ पर लिख लें, सुंदरी तिलक, सुंदरी तिलक का संपादन, सुंदरी तिलक शीर्षक से संपादन किसने किया है? तो भारतेंदु ने किया है। अभी मैंने आपसे पूछा था कि यहाँ पर बताएंगे वीडियो में आपको। वहीं सुजान सागर का संपादन जगन्नाथ दास रत्नाकर ने किया है। जगन्नाथ दास रत्नाकर ने किया है। घनानंद ग्रंथावली का संपादन लिख लें, घनानंद ग्रंथावली का संपादन विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने किया है। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने किया है। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने किया है। लिख लिया आपने, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने किया है।
अब आगे बढ़ते हैं, घनानंद के बारे में और देखते हैं कि इनकी कविता भाव प्रधान है, जिसमें मुख्यतः दो भाव प्रेम व भक्ति उपलब्ध है। इनका प्रेम एक निष्ठ है जिसका आलंबन सुजान है। सुजान को प्राप्त न कर सकने के दर्द में ये तड़फे हैं, जिनसे इनके काव्य में अनुभूति की तीव्रता आ गई। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, इनकी पंक्तियों में जो सुजान है वो सुजान शब्द किसका द्योतक है? सुजान शब्द केवल सुजान नायिका का द्योतक है, इनकी प्रेमिका का द्योतक है या किसी और का? तो ध्यान रखना, इनकी पंक्तियों में सुजान शब्द जो लिखा है वो कृष्ण का भी द्योतक है, वह कृष्ण का भी द्योतक है और सुजान जो इनकी प्रेमिका है उसका भी द्योतक है। तो ध्यान रखना, सुजान का अर्थ कृष्ण भी है इनके यहाँ। और इन्होंने लिखा कि अति सूधो स्नेह को मार्ग है, जहाँ नेकु सयानप बांक नहीं। उजरन बसी है हमारी अखियन देखो, सुबह सुधेश जहाँ रावरे बसत हैं। देख जियो न छियो घन आनंद कोबरे, अंग सुजान वधु के। तो घनानंद विरले कवियों में है जिनकी भाषा ही लाक्षणिक पदावली की शक्ति से परिचित है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है कि भाषा के लक्षण एवं व्यंजक बल की सीमा कहाँ तक है, इसकी पूरी परख इन्हीं को है। यहाँ पर जो कथन आप देख रहे हैं, जितने भी कथन दिए गए हैं इसमें, वो बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है। किसी एक रचना से इसमें कथन नहीं है, किसी एक रचना से इस वीडियो में आपको नहीं मिलेगा, बल्कि इसमें आप देखेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना से मिलेगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना से मिलेगा, बच्चन सिंह की रचना से मिलेगा, विश्वनाथ त्रिपाठी की रचना से मिलेगा, डॉक्टर नगेंद्र की रचना से आपको मिलेगा, नन्द दुलारे वाजपेयी की रचना से आपको मिलेगा, रामकुमार वर्मा ने क्या कहा है, निराला ने क्या कहा है, बहुत सारी रचनाएं हैं जिनको सम्मिलित करके यहाँ पर दिया जाता है आप लोगों को। तो घनानंद का पहले सुजान के प्रति प्रेम लौकिक था, बाद में वही कृष्ण राधा के प्रति अलौकिक स्तर प्राप्त कर लेता है। वह कृष्ण की भक्ति में लीन होकर पद लिखते हैं। राधा कृष्ण भक्ति के प्रसंग में उन्होंने लिखा है कि ऐरी रूप अगाधे राधे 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 राधे, तेरी मिलवे को ब्रजमोहन बहुत जतन है साधे। घनानंद में ब्रज का परिष्कृत रूप मिलता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि भाषा पर जैसा अचूक अधिकार इनका था वैसा और किसी कवि का नहीं। इन्होंने देशज और ग्रामीण शब्दों का भी प्रयोग किया है।
तो जब यहाँ पर हम लोग आचार्य रामचंद्र शुक्ल की कथन की बात कर रहे हैं तो एक चीज़ आप गौर से सुन लें, बहुत ही महत्वपूर्ण कथन जहाँ पर यह कथन दिया गया है। इसी कथन की अगर हम बात करें तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का आपने इतिहास पढ़ा होगा, वहाँ पर एक पैराग्राफ पूरा पूरा जो लिखा है उसमें से तीन चार बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं और अलग अलग कथन पूछे जाते हैं। उस पैराग्राफ को जरा सुनिए, जहां पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में लिखा कि यह निसंकोच कहा जा सकता है कि भाषा पर जैसा अचूक अधिकार इनका था वैसा और किसी कवि का नहीं। भाषा मानो इनके हृदय के साथ जुड़कर ऐसी वशवर्तिनी हो गई थी कि ये उसे अपनी अनूठी भावभंग भावभंगी के साथ जिस रूप में चाहते थे उस रूप में मोड़ सकते थे। उनके हृदय का योग पाकर भाषा की नूतन गतिविधि का अभ्यास हुआ और वो पहले से कहीं अधिक बलवती दिखाई पड़ी। जब आवश्यकता होती थी तब ये उसे बंधी प्रणाली पर से हटाकर अपनी नई प्रणाली पर ले जाते थे। भाषा की पूर्व अर्जित शक्ति से ही काम न चलाकर इन्होंने उसे अपनी ओर से नई शक्ति प्रदान की। घनानंद जी उन विरले कवियों में हैं जो भाषा की व्यंजकता बढ़ाते हैं। अपनी भावनाओं के अनूठे अनूठे रूपांतरता की व्यंजना के लिए भाषा का ऐसा बेधड़क प्रयोग करने वाला हिंदी के पुराने कवियों में दूसरा नहीं हुआ। भाषा के लक्षण, व्यंजक बल की सीमा कहाँ तक है, इसकी पूरी परख इन्हीं को है। तो ये पूरा पैराग्राफ और इस पूरे पैराग्राफ से दो तीन बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं। तो इन सारी चीज़ों का आप लोग अगर ध्यान रखेंगे तो मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। आगे बढ़ते हैं। घनानंद की भाषा पर डॉक्टर वासुदेव सिंह ने कहा है कि इनकी भाषा सरल और स्वाभाविक है, जिसमें लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ का प्राधान्य है। घनानंद की शैली अनेकायामी है। डॉक्टर राम डॉक्टर मनोहर लाल गौड़ ने काव्य गुणों के आधार पर घनानंद के काव्य में निम्न शैलियों को स्वीकारा है। उन्होंने कहा है कि इनकी शैली में, इनकी शैली कैसी है तो भाव प्रधान शैली है, अतिरंजित भाव प्रधान शैली है, रहस्यवादी शैली है, वक्रोक्ति प्रधान शैली है, मुहावरा प्रधान शैली है, अचेतन पर चेतना चेतना का आरोप करने वाली शैली है, आत्मनिवेदनात्मक शैली है। तो ये सारी शैलियों के बारे में बताया गया। वहीं घनानंद काव्य के मर्मी आलोचक डॉक्टर रामफेर त्रिपाठी ने उनकी शैली के इस रूप को स्वीकारा। उन्होंने कहा, रामफेर त्रिपाठी ने, कि घनानंद की शैली वक्र शैली है, वक्र विशिष्ट शैली है, ऋतु से संश्लिष्ट शैली है, वक्र संश्लिष्ट शैली है, ऋजु शैली है, ऋजु विशिष्ट शैली है। अब आपसे अगर पूछा जाए कि घनानंद की इस शैली को किसने स्वीकारा, तो आपका उत्तर होगा कि इन शैलियों को स्वीकारा गया डॉक्टर रामफेर त्रिपाठी के द्वारा। सामान्य रूप से घनानंद ने वक्र संश्लिष्ट शैली का प्रयोग किया है और इन पंक्तियों में आप देख सकते हैं। शोभा लोभ लागी अंग रग प्रीति पाग, जागी जागी नेको न निमेष टेक टरी। तो इन पंक्तियों में वक्र संश्लिष्ट शैली का प्रयोग किया गया। अब कुछ लोग कहेंगे कि सर ऋजु संश्लिष्ट शैली क्या है, वक्र संश्लिष्ट शैली क्या है, या फिर ऋजु विशिष्ट शैली क्या है। तो ध्यान रखना, आप लगातार वीडियो में बने रहें, जो वीडियो पब्लिश होती है, बाकी जो हमारे पेड मेंबर्स हैं उनको तो पता है, और आप लोग भी जान लें कि जब हम लोग काव्य शास्त्र करेंगे तो वहाँ पर काव्य शास्त्र में इन सारी शैलियों का जिक्र विस्तृत रूप में किया जाएगा। महाकवि दिनकर ने कहा है कि दूसरों के लिए किराए पर आंसू बहाने वालों के बीच यह एक कवि ऐसा है जो सचमुच अपनी पीड़ा में रो रहा है। किसने कहा है? तो दिनकर जी ने कहा है। तो यहाँ पर ये जितनी सारी चीज़ें हैं जो कथन कहे गए हैं, उन कथन के बारे में भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी होता क्या है, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर सुन लीजिए, कभी-कभी होता यह है कि किसी परीक्षा में अगर कोई कथन पूछा गया है तो ठीक उसी पैराग्राफ से, जैसा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास का मैंने पैराग्राफ बताया कि एक ही पैराग्राफ से कई बार प्रश्न पूछे गए और परीक्षाओं में पूछे गए, तो जहां पर दिनकर जी ने यह कथन कहा है उसका पूरा पैराग्राफ आप सुनिए। रामधारी सिंह दिनकर ने कहा कि रीतिकाल की बौद्धिक, गौर से सुन लीजिएगा, रीतिकाल की बौद्धिक विरह अनुभूति, निष्प्राणता और कुंठा के वातावरण में, बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति मैं आपको बता रहा हूं, बहुत महत्वपूर्ण कथन बता रहा हूं, अगर आपके पास कॉपी पेन है तो जरूर लिख लें। अगर परीक्षा में यह कथन नहीं पूछा जाता है, क्योंकि पूछा जा चुका है, अगर रिपीट नहीं होता है तो इससे पहले का जो कथन है वो जरूर पूछा जा सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। रामधारी सिंह दिनकर ने कहा कि रीतिकाल की बौद्धिक विरहानुभूति, निष्प्राणता और कुंठा के वातावरण में, आप लिख रहे हैं ना, कुंठा के वातावरण में घनानंद की पीड़ा की टीस, घनानंद की पीड़ा की टीस सहसा हृदय को चीर देती है, सहसा हृदय को चीर देती है।
अब इतना ही कथन आपको ध्यान रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि रीतिकाल की बौद्धिक विरहानुभूति, निष्प्राणता और कुंठा के वातावरण में घनानंद की पीड़ा की टीस सहसा हृदय को चीर देती है। कथन किसका है? तो दिनकर का है। आगे उन्होंने कहा, और मन सहज ही मान लेता है कि दूसरों के लिए किराए पर आंसू बहाने वालों के बीच यह एक ऐसा कवि है जो सचमुच अपनी ही पीड़ा में रो रहा है। यह रामधारी सिंह दिनकर ने कहा है। और ये जो घनानंद जी हैं, ये प्रेम की यातना के कवि हैं। इसलिए ब्रजनाथ ने एक पंक्ति कही है कि समुझे कविता घन आनंद की, हिया आखिन नेह की पीर तकी। ये भी प्रश्न पंक्ति पूछी जा सकती है, तो ध्यान रखना। घनानंद प्रेम की यातना के कवि हैं, इसीलिए ब्रजनाथ ने एक पंक्ति कही। ब्रजनाथ की पंक्ति आप लिखना चाहें तो लिख लें कि समुझे कविता घन आनंद की, समुझे कविता घन आनंद की, हिया आखिन, हिया मतलब हृदय, हिया आखिन नेह की पीर तकी। लिख लिया आपने, समझे कविता घन आनंद की, हिया आखिन नेह की पीर तकी। तो प्रेम का ऐसा आवेग न ठाकुर में है न बोधा में है। आवेग की ये जो प्रखरता है वो सांसारिक नियमों का बांध तोड़ फोड़ देती है। कहीं इसमें बेचैनी, तड़फ, कहीं विह्वलता, कहीं प्रलयकारी संझा है, झंझा है, तो कहीं विषाद का गहनतम मौन, यानी यातना की परम परिणति। आगे देखते हैं वासुदेव सिंह ने क्या कहा है, वो मैंने यहाँ पर शामिल कर लिया है, अभी मैंने आपको बताया ही है। ये वासुदेव सिंह की पंक्ति, जैसा कि ऊपर मैंने आपको बताया। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि घनानंद की भाषा सरल और स्वाभाविक है, जिसमें लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ हैं। विश्वनाथ त्रिपाठी ने कहा कि घनानंद की रचनात्मक शक्ति यह है कि सारी कलात्मक शक्ति श्रोता पाठक के हृदय की मार्मिकता में पर्यवेसित हो जाती है, इसलिए घनानंद कलाकार हैं, कलावादी नहीं। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है। अब एक लाइन में जो प्रश्न पूछा जाता है, जो हमारे टीजीटी पीजीटी कैंडिडेट हैं, एलटी के कैंडिडेट हैं, फिर से 2022 में आने वाली है वैकेंसी, 2022 में वैकेंसी आने वाली है टीजीटी पीजीटी की, बहुत जल्द आ जाएगी। तो इस तरीके के एक लाइन का प्रश्न पूछा जा सकता है कि किसने घनानंद को कहा कि घनानंद कलाकार हैं, कलावादी नहीं। बहुत ही छोटा सा एक लाइन का प्रश्न। विश्वनाथ त्रिपाठी ने कहा कि घनानंद प्रेम के गंभीर कवि हैं। वियोग में सच्चा प्रेमी जो वेदना सहता है, उसके चित्त में जो विभिन्न तरंगे उठती हैं, उसका चित्रण घनानंद ने किया है।
वहीं दिनकर की यह पंक्ति जो थी ये भी मैंने आपको बता दी। परशुराम चतुर्वेदी ने कहा है कि घनानंद ने विरह के महत्व को समझा था, इसलिए प्रेमी के विरह दग्ध हृदय तथा उसके सूक्ष्माति सूक्ष्म एवं अनिर्वचनीय मानसिक व्यापारों का जैसा सुंदर वर्णन अपनी कविता में उन्होंने किया है, वैसा बहुत कम कवि कर पाए हैं। वहीं बच्चन सिंह की ये जो कथन है ये भी बहुत महत्वपूर्ण है कि घनानंद रूप का संबंध गुण से भी जोड़ते हैं। यहाँ पर यह प्रश्न बहुत ही साधारण रूप में पूछा जा सकता है और ऐसा किसी अन्य कवि ने नहीं किया है। पूछा जा सकता है कि रीतिकाल के निम्न कवियों में से किसने रूप का संबंध गुण से भी जोड़ा है। कहीं पर भी बच्चन सिंह का नाम नहीं आएगा और ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। फिर आप कहेंगे कहाँ से पूछ लिया गया, मैंने तो कहीं पढ़ा नहीं, जबकि बच्चन सिंह ने कहा है तो क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता है। जिस दिन आपको ये समझ आ गई कि किस पुस्तक से किस ग्रंथ से क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, यकीन मानिए उस दिन कोई कक्षा नहीं ज्वाइन करेंगे आप, कहीं पर भी किसी का सहारा नहीं लेंगे और सीधे आप क्वालिफाई कर लेंगे, कोई भी परीक्षा होगी। लेकिन यही सबसे बड़ा गुण होता है, यही सबसे बड़ी चीज होती है जानना कि किसमें क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। तो यहाँ पर आप देखें कि किस तरीके से प्रश्न बन सकते हैं। बच्चन सिंह ने कहा है कि घनानंद रूप का संबंध गुण से भी जोड़ते हैं, रीतिकाल का कोई अन्य कवि नायिका को नृत्य गीत वाद्य से नहीं जोड़ता। वहीं बच्चन सिंह ने आगे कहा कि यद्यपि घनानंद जैसे प्रेमी को विनोद वार्ता के लिए बहुत कम अवकाश था, फिर भी उन्होंने कतिपय प्रसंगों का अत्यंत सरस और मौलिक चित्रण किया है। वहीं बच्चन सिंह ने आगे भी कहा है कि फाग का धूम धड़ाका पद्माकर में खूब सुनाई पड़ता है। यह भी प्रश्न मैंने अभी आपसे पूछा था कि रीतिकाल का कौन सा ऐसा कवि है जिसे फाग का धूम धड़ाका पसंद नहीं है, तो वो है घनानंद। आप पद्माकर में देखेंगे तो फागुन की जो धूम धड़ाका है, धूम धड़ाका मतलब ये कि जो नारियां हैं, जो नायिकाएं हैं, वो गालों में रंग गुलाल खूब लगाती हैं नायक के, और होता यही है कि वो भाग नहीं पाती हैं और नायक के पकड़ में आ जाती हैं। तो इस तरीके से दिखाया था कि धूम धड़ाका यानी नायक और नायिका के बीच जो भी प्रेम का, जो सौंदर्य का वर्णन किया गया, वहां पर गुलाल लगाना, एक दूसरे को पकड़ लेना, तो भाग का धूम धड़ाका पद्माकर में खूब सुनाई पड़ता है, पर घनानंद को धूम धड़ाका पसंद नहीं है। यहाँ पर अल्प वयस का गोरी गुलाल भी उड़, उड़ेलेगी उड़ेलती है और नायक से बच निकलती है। किसमें? घनानंद के काव्य में। लेकिन पद्माकर के काव्य में क्या होगा? गोरी गुलाल तो लगाएगी, उड़ेलेगी और नायक से बचकर निकल नहीं पाती है, पकड़ी जाती है, जबकि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है घनानंद की पंक्तियों में, इनकी रचनाओं में। बच्चन सिंह ने आगे कहा है कि वस्तुतः घनानंद वियोग के मूर्तिवान कवि हैं। उनके वियोग में हृदय की तड़फ, आंखों की विवशता, वेदना भरी दैन्य, करुणापूर्ण उपालंब, दर्द भरा क्षोभ आदि मार्मिक व्यंजना हुई है। अब यहाँ पर अगर यह कथन आ जाए तो मुझे नहीं लगता है कि जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो कर पाएंगे। जैसे ही तुलसी का नाम आएगा तुरंत कहेंगे कुछ नहीं, रामचंद्र शुक्ल का कथन है। तुलसी का चातक, यानी जो प्रतीक का सहारा लिया गया, चाहे वो तुलसीदास हो चाहे घनानंद हो, तो तुलसी का चातक दृष्टात्मक है तो घनानंद का रचनात्मक और संवेदनात्मक। किसने कहा है? बच्चन सिंह ने कहा है। और जो नहीं पढ़े होंगे बच्चन सिंह का हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास नहीं पढ़े होंगे वो कहेंगे रामचंद्र शुक्ल, क्योंकि तुलसी का नाम आते ही तुरंत रामचंद्र शुक्ल पर लोग चले जाते हैं। घनानंद का मौन विरोध की प्रयुक्ति है। जो मौन मधी की पुकार रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, उसी पर बच्चन सिंह ने कहा कि नहीं, घनानंद का मौन विरोध की प्रयुक्ति है, न कि उसके प्रयोग की आधुनिक तकनीकी। जो रामचंद्र शुक्ल ने घनानंद के बारे में मौन मधी पुकार की बात की है, मैं उसी की बात यहां कर रहा हूं कि बच्चन सिंह ने कहा कि घनानंद का मौन विरोध की प्रयुक्ति है, न कि प्रयोग की आधुनिक तकनीकी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के यहाँ कथन की बात कर लेते हैं। रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि यह साक्षात रसमूर्ति और ब्रजभाषा के प्रधान स्तंभों में है। रामचंद्र शुक्ल ने यह भी कहा है कि घनानंद ने न तो बिहारी की तरह विरहताप को बाहरी माप से मापा है, न बाहरी उछल कूद दिखाई दी है। जो कुछ हलचल है वो भीतर की है, बाहर से यह वियोग प्रशांत और गंभीर है। न उसमें करवटें बदलना है, न सेज की आग की तरह तपना है, न उछल उछल कर भागना है। उनकी मौन मधी पुकार है। और इसी मौन मधी पुकार पर बच्चन सिंह ने क्या कहा वो मैंने आपको अभी बताया। तो इतना ही नहीं, बहुत सारे कथन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और इन कथनों से अक्सर परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। रामचंद्र शुक्ल का जो ये कथन है ये और भी महत्वपूर्ण है कि इनके से विशुद्ध और सरस शक्तिशाली ब्रजभाषा लिखने में और कोई कवि समर्थ नहीं हुआ है। विशुद्धता के साथ प्रौढ़ता और माधुर्य भी अपूर्व है। विप्रलंब श्रृंगार ही अधिकतर इन्होंने लिखा है। ये वियोग श्रृंगार के प्रधान मुक्तक कवि हैं। प्रेम की पीर ही को लेकर इनकी वाणी का प्रादुर्भाव हुआ। प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जवादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रजभाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ है।
यहाँ पर जो आप वीडियो देख रहे हैं, जितने भी लोग इस लेक्चर को देख रहे हैं वो ध्यान दें, अगर इस लेक्चर को आपने पूरा देख लिया तो मुझे नहीं लगता है कि रीति मुक्त के किसी भी कवि से आने वाला प्रश्न आपका गलत होगा। रामचंद्र शुक्ल का ये कथन और देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। लक्षणा का विस्तृत मैदान खुला रहने पर भी हिंदी कवियों ने उसके भीतर बहुत ही कम पैर बढ़ाया। एक घनानंद ही ऐसे कवि हुए हैं जिन्होंने इस क्षेत्र में अच्छी दौड़ लगाई। लाक्षणिक मूर्तिमत्ता और प्रयोग वैचित्रता की जो छटा इसमें दिखाई पड़ी, खेद है वो फिर पौने दो वर्ष पीछे जाकर आधुनिक काल के उत्तरार्ध में अर्थात वर्तमान काल की नूतन काव्यधारा में ही अभिव्यंजनावाद के प्रभाव से कुछ विदेशी रंग लिए हुए प्रकट हुई है। यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। अब बात कर लेते हैं आलम की। वैसे इससे पहले आलम का जो मूल नाम था वो था लालमणि। कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैंने परसों की कक्षा में आप लोगों को कराया है लाइव कक्षा में कि लालमणि और किसका नाम मिलता है, किसकी रचनाओं में लालमणि नाम मिलता है, ये मैंने आप लोगों को कराया है लाइव कक्षा में, याद करिए। और इसीलिए हम कहते हैं कि जितनी कक्षाएं हो रही हैं उन सारी कक्षाओं को आप अच्छे से पढ़ें, उसमें जो भी चीज़ें आप लोगों को दी जा रही हैं वो करें। इसी लालमणि से मिलता हुआ मिलता जुलता एक नाम मैंने आपको बताया था, लालमणि नहीं सॉरी, लालमणि से मिलता जुलता एक नाम मैंने आपको बताया था परसों की कक्षा में। शब्द यही है, बस पलट दिया गया, और वो है मणिलाल। लाल मणि की जगह हो गया मणिलाल। लोग अक्सर इस नाम में कंफ्यूज होते हैं। चलिए मैं बता देता हूं, लेकिन कमेंट जरूर करिएगा कि क्या आपको याद था या नहीं। चिंतामणि की जब मैंने बात की थी तो मैंने बताया था कि चिंतामणि ने अपने ग्रंथों में कहीं-कहीं पर मणिलाल नाम का प्रयोग किया है, मणिलाल नाम का प्रयोग किया है। और कुछ साहित्यकारों का मानना है कि मणिलाल नहीं बल्कि उन्होंने मणिमाल शब्द का प्रयोग किया है। तो ध्यान रखना, चाहे वो मणिमाल हो और चाहे मणिलाल हो, एक ही, दोनों एक साथ नहीं आएंगे। मणिलाल या मणिमाल नाम मिलेगा आपको। तो आलम का पूर्व नाम क्या था, यानी जब वो शेख रंगरेजिन के प्रेम में नहीं थे उससे पहले उनका नाम क्या था, तो उनका नाम था लाल मणि। और यही मैंने अभी आप लोगों से पूछा भी है, आलम के बारे में यही मैंने अभी आप लोगों से पूछा है।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल दो आलम मानते हैं, एक तो अकबर के समकालीन और दूसरे मुअज्जम के समकालीन। आलम की रचनाएं माधवानल कामकंदला, आलम केली, श्याम सनेही और सुदामा चरित हैं। यहाँ पर इनकी जो रचनाएं हैं, माधवानल कामकंदला की अगर हम बात करें तो ध्यान रखना, माधवानल कामकंदला अवधी भाषा में है, लेकिन अगर शैली की बात करें तो कॉपी पेन आपके पास होगा तो लिख लीजिए। अगर हम शैली की बात करते हैं तो दोहा चौपाई शैली में है, दोहा चौपाई शैली में है। इसमें पांच अर्धाली के बाद एक दोहा या सोरठा का प्रयोग किया गया है। पांच अर्धाली के बाद एक दोहा या सोरठा का प्रयोग किया गया है। और इसी माधवानल कामकंदला में अकबर के टोडरमल का उल्लेख भी मिलता है। वहीं श्याम सनेही रचना की अगर हम बात करें तो ये ग्यारह अर्धाली के बाद इसमें एक दोहा मिलता है। इसमें कृष्ण रुक्मणी विवाह पर आधारित यह रचना है श्याम सनेही। प्रारंभ में शिव पार्वती में गणेश वंदना भी आपको देखने को मिलेगा और इसी की एक पंक्ति है, श्याम सनेही की एक पंक्ति है, वैसे आगे मैंने यहाँ शामिल कर लिया है, लेकिन सुन ले। आलम जीवहु जो पलक यही चंचल संसारू। आगे पंक्ति अभी मिलेगी, लिखने की जरूरत नहीं है। आलम जीवहु जो पलक यही चंचल संसारू, दे आहार पासहु मानहि प्रेम भगत आहारू। ये श्याम सनेही की पंक्ति है। सुदामा चरित रचना की अगर बात करें तो आप इसमें देखेंगे कि इक्यावन, कितने? इक्यावन कवित्त सवैयों में रचित यह रचना है सुदामा चरित। रेखता बंदों यानी इसमें जो बंद का प्रयोग किया गया रेखता से लिया गया। अवधि और ब्रज भाषा की मिश्रित रचना है सुदामा चरित और इसी पर आधारित नरोत्तम दास ने आगे देखेंगे कि सुदामा चरित लिखा है। तो ये तीनों कौन सी रचना है? ये तीन के तीनों प्रबंध काव्य हैं, चाहे वो माधवानल कामकंदला हो, चाहे श्याम सनेही हो, चाहे सुदामा चरित हो, ये तीनों प्रबंध काव्य हैं। अब बात कर लेते हैं आलम केली की। आलम केली प्रबंध काव्य, कुछ लोगों का मानना है कि आलम केली भी प्रबंध काव्य है, लेकिन मुख्य रूप से उपयुक्त जो तीन रचनाएं हैं उन्हीं को माना गया है मुख्य रूप से कि वही प्रबंध काव्य है, लेकिन कुछ का मानना है इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ध्यान रखना। इस आलम केली में कई पद गंगा, शिव, पार्वती, राम इन लोगों को समर्पित हैं। वैसे इस रचना का मूल विषय लौकिक प्रेम की भावनात्मक और परंपरा युक्त अभिव्यक्ति, श्रृंगार तथा भक्ति है। आलम केली का संपादन किसने किया? जितना प्रश्न मैंने आपसे प्रारंभ में पूछा था, देखेंगे ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। और जो छोटी छोटी परीक्षाएं हैं जैसे जीआईसी है, टीजीटी है, पीजीटी है, डीएसएसबी है, जीआईसी है, उन सब में ऐसे ही छोटे प्रश्न पूछे जाते हैं। लेकिन ये तब पता चलेगा जब आप विस्तृत में पढ़ेंगे। सफलता की कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होती है, उसके लिए आपको मेहनत करना है और लगातार करना है। पहले यह था कि लोग कहते थे एक दो किताबें पढ़ लीजिए हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं एक दो किताबें पढ़ने से कुछ नहीं होने वाला है। एक दो रचनाओं से परीक्षा में प्रश्न नहीं आते हैं। अब ये मैं नहीं कह रहा हूँ, जो पेपर आया है आप लोगों ने खुद देखा होगा, आपको खुद पता होगा। तो आलम केली का संपादन 1922 ईस्वी में लाला भगवान दीन ने इसे प्रकाशित करवाया था। लिख लीजिए, अगर कॉपी पेन आपके पास है तो इसे लिख लें। 1922 में लाला भगवान दीन ने प्रकाशित करवाया था। ब्रजभाषा में कव्वाली का प्रारंभ किसने किया? अगर आपको पता है अच्छी बात है, नहीं पता है तो ध्यान दें। ब्रजभाषा में कव्वाली का प्रारंभ आलम ने ही कराया था, ने ही किया था। विश्वनाथ त्रिपाठी ने कहा है कि आलम प्रेम की दीवानगी के कवि हैं। डॉक्टर नगेंद्र ने कहा कि इनकी प्रेम अनुभूति इनकी प्रेम अनुभूति व्यक्तिगत है, अतः अब वह मार्मिक व सत्य प्रतीत होती है। वहीं डॉक्टर नगेंद्र ने दूसरी जगह यह भी कहा कि संयोग हो या वियोग, कवि विषाद मग्न रहता है। आलम वियोग में थके से जीवन का दांव हारे से लगते हैं। रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि आलम प्रेमोन्मत्त कवि हैं और अपनी तरंग के अनुसार रचना करते हैं। वहीं आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आगे यह भी कहा कि प्रेम की पीर या इश्क का दर्द इनके ग्यारह काव्य में भरा पाया जाता है। उत्प्रेक्षाएं भी इन्होंने बड़ी अनूठी और बहुत अधिक कही हैं। प्रेम की तन्मयता की दृष्टि से आलम की गणना रसखान और घनानंद की कोटि में होनी चाहिए, यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। और ऐसा कहा जाता है कि आलम ब्राह्मण थे, लेकिन शेख रंगरेजिन के प्रेम में पढ़कर मुसलमान हो गए। एक बार हुआ यह, आप लोग तो खैर इस प्रसंग को जानते ही होंगे कि इन्होंने अपनी पगड़ी धोने के लिए दिया था।
और गलती से पगड़ी के खूंट में, खूंट समझ रहे हैं, कोना, पगड़ी के खूंट में रह गया था, एक पर्ची रह गई थी जिसमें एक पंक्ति लिखी हुई थी कि कनक छरी सी कामनी काहे को कटछीन। और जब शेख रंगरेजिन ने देखा कि खूंट में एक पंक्ति बंधी हुई है, एक पर्ची बंधी हुई है, तो उसने इस दोहे को पूरा कर दिया। और शेख ने लिखा कि कटि को कचन काटी विद कुचन मध्य भर दीन, ये लिखकर पूरा करके और उसमें बांध कर दे दिया। और ऐसे एक प्रसंग और है आलम और शेख रंगरेजिन के बीच में। एक बार शाहजहां मुअज्जम ने पूछा, हंसी में ही ऐसे शेख रंगरेजिन से, बहुत जवाब, बहुत अच्छी जवाबदेही थी इसकी शेख रंगरेजिन की। तो इसने पूछा, मुअज्जम ने पूछा कि क्या आलम की औरत आप ही हैं? मुअज्जम शाह ने पूछा शेख रंगरेजिन से कि क्या आलम की औरत आप ही हैं? तो शेख रंगरेजिन का जवाब सुनिए, उसने कहा हाँ जना, हाँ जहाँ पनाह, जहान की माँ मैं ही हूँ। किसकी माँ? जहान की माँ। इसका मतलब एक तो उसने कह दिया हाँ, ये तो जवाब हो ही गया, और दूसरा उसने कहा हाँ जहाँ पनाह, जहान की माँ मैं ही हूँ, यानी आलम और मेरे बेटे का नाम जहान है। तो आलम और शेख रंगरेजिन के बेटे का नाम क्या था? तो नाम जहान था। इसके अलावा बहुत सारी पंक्तियां भी आप देखेंगे शेख आलम की हैं कि आलम जी में जो पलक यही चंचल संसारू, दे आहार पासों मनहि प्रेम भगत आधारू। मैंने आपको अभी ये बताया भी था कि ये पंक्ति आगे आपको मिलेगी। दाने की ना पानी की मैं आधे सुध खाने की, जो गली महबूब की आराम सुख खाना है। तो ये सारी पंक्तियां हैं। वैसे आपको ये पंक्तियाँ पूरा पीडीएफ भेज दिया जाएगा, या स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जो भी हमारे नए लोग हैं वीडियो को देख रहे हैं वो स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है कि उनके द्वारा वर्णित प्रेम चेष्टा प्रधान बाह्य नहीं है, अनुभूति प्रधान आंतरिक है, इसलिए उनकी शैली मार्मिक है। उसमें अभिलाषा और वेदना की प्रधानता है, इसलिए वह आपाततः फारसी की प्रेम पद्धति की ओर अधिक झुका हुआ है। ये डॉक्टर नगेंद्र का कथन है आलम के बारे में। अब इसके बाद देखते हैं ठाकुर की बात करते हैं कि ठाकुर ने क्या कहा है। इनके साहित्य के बारे में, ठाकुर के साहित्य के बारे में खैर बहुत अधिक जानकारी तो नहीं मिलती है। इनकी रचनाओं का संग्रह लाला भगवान दीन ने ठाकुर ठसक शीर्षक से प्रकाशित करवाया है। ये भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है टीजीटी पीजीटी के हिसाब से।
कि ठाकुर ठसक किसकी रचना है या ठाकुर ठसक शीर्षक से ठाकुर ठसक का प्रकाशन किसने करवाया, तो लाला भगवान दीन ने। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ठाकुर के बारे में कहा है कि इनकी रचना में भाषा का स्वच्छ सहज प्रवाह देखते ही बनता है। ऐसा जान पड़ता है कि यहाँ आकर ब्रजभाषा अपने पूरे चढ़ाव पर आ गई। पद्माकर तो कभी कभी ताल तुक के टोटके के चक्कर में पड़ जाते हैं, पर ठाकुर ने जो मजमून शुरू किया तो बस अंत तक स्वच्छ सहज प्रवाह की प्रसन्न धारा बह जाती है। बोधा यानी बुद्धिसेन। बोधा, इनका मूल नाम भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया, बुद्धसेन है। यह भी घनानंद की भांति प्रेम की पीर के कवि हैं। इनके अधिकांश कवित सवैया प्रेम का सुभान को संबोधित करके लिखा गया है। इनकी जो रचना है विरह वारिस, वो आलम की रचना माधवानल कामकंदला की प्रेम कथा पर लिखा गया एक प्रबंध काव्य है। इन्होंने कब लिखा विरह वारिस? आप देखेंगे कि बुद्धसेन यानी बोधा वेश्या सुभान पर आसक्त थे और इन्हें देश से निकाल दिया गया। जब इन्हें देश से निकाल दिया गया तो इन्होंने विरह वारिस की रचना की और जब लौट कर ये आते हैं छः महीने बाद, छः महीने के लिए इन्हें देश से निकाला, छः वर्ष के लिए इनको देश से निकाल दिया गया था। और जब छः वर्ष बाद बोधा यानी बुद्धसेन लौट कर आते हैं तब अपने राजा को एक बहुत सुंदर सी कविता सुनाते हैं और राजा खुश होता है। राजा प्रसन्न हुआ, प्रसन्न होकर कहता है, अच्छा बताइए बोधा तुम्हें क्या चाहिए? तो बोधा का जवाब था सुभान अल्लाह। बोधा ने क्या कहा? तो बोधा ने जवाब दिया सुभान अल्लाह, यानी मुझे क्या चाहिए? तो अल्लाह ने जिस सुभान को बनाया है मुझे वही सुभान चाहिए। तो राजा ने सुभान को इन्हें सौंप दिया और फिर बाद में इन्होंने इश्कनामा की रचना की। इश्कनामा का पूरा नाम है, या इश्कनामा का पहले जो नाम था वो था विरही सुभान दंपत्ति विलास। इश्कनामा का नाम था विरही सुभान दंपत्ति विलास। ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं हैं जिनके बारे में यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, जिनके बारे में यहाँ पर बताया गया और आपने देखा, तो इसे आप लोग जरूर ध्यान रखिए। रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि प्रेम की पीर की व्यंजना भी इन्होंने बड़े मर्मस्पर्शी युक्ति से की है। रामचंद्र शुक्ल ने यह भी कहा कि ये अपने समय के एक प्रसिद्ध कवि हैं। प्रेम मार्ग के निरूपण में इन्होंने बहुत से पद्य कहे हैं।
सेनापति की अगर बात करें, बहुत ज़्यादा अब यहाँ पर विस्तृत नहीं है, बहुत कम समय लगेगा, परेशान बिल्कुल भी ना हो आप लोग। सेनापति के बारे में देखा जाए तो इनकी दो रचनाएं हैं, कविता रत्नाकर और काव्यकल्प द्रुम। कविता रत्नाकर में रामकथा का वर्णन है, इसे आप ध्यान रखना। रामकथा का वर्णन है किसमें? कवित्त रत्नाकर में, यानी सेनापति की रचना कवित्त रत्नाकर का विषय क्या है, ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है। वहीं जो काव्य कल्पद्रुम है वो रीति ग्रंथ है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने सेनापति को कहा कि सेनापति हिंदी के चोटी के कवियों में गिने जाते हैं। यही प्रश्न मैंने अभी आपसे प्रारंभ में भी पूछा था। तो देख रहे हैं एक लाइन के जो प्रश्न है इतना विस्तृत कराया जा रहा है, तब आप लोगों के सामने निकल के आ रहे हैं प्रश्न। द्विजदेव, जिनका नाम मान सिंह था वास्तविक नाम, ये अयोध्या के राजा थे और इनकी दो प्रमुख रचनाएं हैं, श्रृंगार बतीसी जिसमें प्रकृत और श्रृंगार वर्णन है, श्रृंगार लतिका सौरभ जिसमें वसंत पर लिखे गए हैं तैंतीस पद। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने द्विजदेव के बारे में कहा है कि इनकी रचनाओं में मतिराम के समान सहज भाषा और पद्माकर के समान परिचित वातावरण का सन्निवेश है। वहीं रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि इनमें बड़ा भारी गुण है भाषा की स्वच्छता। अनुप्रास आदि चमत्कारों के लिए इन्होंने भाषा भद्दी कहीं नहीं होने दी है। यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है और हजारी प्रसाद द्विवेदी का, ये दोनों लोगों का कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। वृंद के बारे में अगर बात करें तो इनकी प्रमुख रचना वृंद सतसई उत्तर मध्यकाल में बहुत सम्मान के साथ पढ़ी जाती थी। वृंद सतसई में नीति के दोहों की संख्या सात सौ है, यह भी मैंने अभी आप लोगों से प्रश्न किया था। वृंद की रचनाओं को पांच भाग में आप देख सकते हैं। वृंद की जो रचनाएं हैं वो इस प्रकार है। अगर भक्ति काव्य की बात करें तो इनकी रचना भक्ति काव्य में आप देखेंगे संवेद शिखर, बारह मासा, जो बारह मासा इन्होंने लिखा है वो देवी स्तुति में है। ज्ञानात्मक काव्य की बात करें तो हितोपदेशात्मक है, रचना है। नीति काव्य कौन कौन से हैं तो दृष्टांत सतसई है और भाषा हितोपदेश है। श्रृंगार काव्य की बात करें तो भाव पंचाशिका, नैन बत्तीसी, अक्षरादि दोहे, पवन पचीसी, यमक सतसई, श्रृंगार शिक्षा, ये सब श्रृंगारिक काव्य हैं। ये रचनाएं खूब पूछी जाती हैं परीक्षाओं में कि ये रचना किसकी है या सुमेलित या बेमेल जोड़ा कौन सा है, कुछ इस तरीके के जो प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर आप कहेंगे कि ये रचनाएं तो कहीं साधारण किताबों में मिलती ही नहीं है। ध्यान रखना, ये सारी चीज़ आप देख रहे हैं वो मैंने पहले भी आपको बताया कि किसी एक रचना से संकलित नहीं किया गया है, सात आठ रचनाओं से संकलित करके आप लोगों के पास तक पहुंचाया जाता है।
और अगर इस तरीके से आप पढ़ते रहें, इस तरीके से आप देखते रहें, तो एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा। वीर काव्य की अगर बात करें तो वचनिका, रूप सिंह की वार्ता, सत्य स्वरूप रूपक, ये रचनाएं वीर काव्यात्मक हैं। इनकी जो वृंद की एक पंक्ति है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, पंक्तियां भी खूब पूछी जाती हैं। भले बुरे सब एक सम, जो लो बोलत नाही, जान परत है काग पिक, ऋतु वसंत के माही। उसके बाद बात कर लेते हैं लाल कवि की। यह महाराज छत्रसाल के राजकवि थे। इनकी तीन प्रमुख रचनाएं हैं, बरवै, छत्रप्रकाश और विष्णु विलास। छत्रप्रकाश दोहा चौपाई शैली में है, वहीं विष्णु विलास बरवै छंद में लिखा गया नायिका भेद है। किसमें लिखा गया है? बरवै छंद में। इसे ध्यान रखना, छत्र प्रकाश को ध्यान रखना किस शैली में है। सूदन की बात करें तो यह राजा सुजान सिंह यानी भरतपुर के आश्रित थे। इनकी प्रमुख वीर काव्य रचना सुजान चरित है और इसमें 1745 से लेकर सत्रह सौ तिरपन के युद्धों का वर्णन है। सात जंगों में यह रचना विभक्त है, इसलिए इसको जंगनामा कहा जाता है। जंगनामा इसलिए कहा जाता है क्योंकि सत्रह सौ तिरपन से सत्रह सौ, सत्रह सौ पैंतालीस से सत्रह सौ तिरपन के युद्धों का वर्णन इसमें है। तो इसे आप ध्यान रखना कि कब से कब तक के युद्धों का वर्णन है और जंगनामा किसे कहा गया है, तो ये भी आपको रखना है ध्यान। सुजान चरित, सुजान चरित की रचना किसके ऊपर है? तो सुजान सिंह के ऊपर है। वीर काव्य है, किसने लिखा? तो सूदन ने लिखा। गिरधर कविराय की बात करें तो इनकी प्रमुख ग्रंथावली गिरधर ग्रंथावली का संपादन किशोरी लाल गुप्त ने किया है। गिरधर ग्रंथावली का संपादन किसने किया, ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा आपके लिए। किशोरी लाल गुप्त ने। इनकी सर्वप्रियता का कारण है बिल्कुल सीधी साधी भाषा में तथ्य मात्र का कथन। इनमें ना तो अनुप्रास आदि भाषा की सजावट है, न उपमा उत्प्रेक्षा आदि का चमत्कार। अंबा प्रसाद सुमन ने कहा है गिरधर कविराय के बारे में, ध्यान रखना, केवल सुन लीजिए गौर से अंबा प्रसाद सुमन का कथन। गिरधर राय के बारे में कहा कि व्यवहार और नीति से संबद्ध कुंडलियां लिखकर गिरधर कविराय ने जितनी अधिक प्रसिद्धि प्राप्त की है, उतनी प्रसिद्धि रीतिकाल का कोई अन्य नीति काव्यकार नहीं पा सका। ये किसने कहा? अंबा प्रसाद सुमन ने। वहीं बैताल की बात करें तो ये राजा विक्रम सिंह की सभा में रहते थे। इन्होंने विक्रम सतसई की रचना की। वैताल ने सभी कुंडलियों की रचना विक्रम को संबोधित करते हुए लिखा है। बनवारी की बात करें तो बनवारी यह जसवंत सिंह के बड़े भाई अमर सिंह की वीरता की प्रशंसा की है। सलाबत खां ने अमर सिंह को गंवार कहा था। एक बार शाहजहां के दरबार में सलाबत खां को, सलाबत खां ने अमर सिंह को गंवार कहा और इसी पर बनवारी ने भरे दरबार में तलवार निकाली और अमर खां की हत्या कर दी। और ये पंक्ति बहुत ही प्रमुख है कि धन्य अमर छित छत्रपति अमर तिहारो मान, शाहजहां की गोद में हनु सलावत खान। सबल सिंह चौहान की बात करें तो ये इटावा के जमींदार थे। औरंगजेब के दरबार में रहने वाले किसी मित्रसेन राजा से अपना संबंध बताते हैं। इन्होंने संपूर्ण महाभारत की कथा को दोहा चौपाई शैली में लिखी है, दोहा चौपाइयों में लिख डाली है। ये भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो मैंने अभी आपको बताया था प्रारंभ में। सबल सिंह चौहान की रचना है ऋतुसंहार, भाषानुवाद का भाषानुवाद, रूप विलास और एक पिंगल ग्रंथ। अब इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर घाघ कवि की। घाघ कवि के बारे में आज भी अवधि क्षेत्र में जाएं आप या मेरठ के क्षेत्र में जाएं, पंजाब के क्षेत्र में जाएं, तो अवधि जो घाघ कवि हैं इनकी उक्तियां आज भी किसान इस्तेमाल करता है। इनकी उक्तियां आज भी किसानों के बीच में बहुत ही प्रचलित हैं। जैसे आपने तो सुना ही होगा घाघ और भंडारी का नाम। कुछ लोग घाघ कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं भंडारी का है कि चैते गुड़ बैसाखे तेल, जेठे पंथ आषाढ़े बेल, सावन साग न भादो दही, कुंवार करेला न कार्तिक मही। ये किसने कहा है? तो घाघ की पंक्तियां हैं। प्रातः काल खटिया से उठ के पिए तुरंत पानी, वाके घर न वैद आवे, बात घाघ के जानी। बिन, बिन बैलन खेती करे, बिन भैयन के रार, बिन महरारू घर करे, चौदह साख गंवार। ताका भैंसा गादर बैल, नारी कुलक्षण बालक छैल, इसमें बचे चातुर लोग, राजे त्याग करत हैं जोग। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर जो पंक्तियाँ दी गई, इन पंक्तियों को जरूर ध्यान रखें। इन सारी पंक्तियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसकी है ऐसा पूछा जा सकता है। यानी तिरछी दृष्टि से देखने वाला भैंसा, बैठने वाला बैल, कुलक्षण स्त्री, विलासी पुत्र, ये सब क्या है? दुखदाई होते हैं। इसके बारे में घाघ ने कहा है। कांटा बुरा करील का और बदरी का घाम, सौत बुरी है चून को औरों साझे का काम। यानी कौन कौन सी चीज़ें बुरी होती हैं उसके बारे में उन्होंने कहा। करील का कांटा बुरा होगा, जो बदली छाई होती है उसमें जो बदली में जो धूप निकलता है, यानी ठंड गर्म जो लगता है लोगों को, वो बुरा होता है। सौत बुरी है चून औरों साझे का काम, यानी जो पार्टनरशिप का पार्टनरशिप का काम होता है वो भी ज़्यादा दिन नहीं चलता है। तो इन सारी चीज़ों पर साधारण जनजीवन में जो प्रयुक्त होता है उस पर इन्होंने कहा है। यहाँ तक उन्होंने कहा कि जाको जाके मारा चाहिए, बिन मारे बिन घाव, वाके यही बताइए घुइयाँ पूरी खाओ। यानी अगर किसी को मारना हो तो उसको ये ना कहिए, बिना उसको आप घाव के मार सकते हैं, बिना ऐसे ही आप मार सकते हैं, बिना वार किए मार सकते हैं, बस उसको एक सलाह दीजिए कि वो घुइयाँ की सब्जी और पूड़ी खाए, जिससे धीरे धीरे वो लगातार अगर खाता रहेगा तो उसके पेट खराब होगी और स्वास्थ्य खराब होता चला जाएगा। तो इस तरीके से घाघ ने कहा, ज़्यादा खाए जल्द मर जाए, सुखी रहे जो थोड़ा खाए, रहे निरोगी जो कम खाए, बिगड़े काम ना जो गम खाए। तो ये बहुत सारी समाज में प्रचलित जो चीज़ें थी उस पर घाघ कवि ने कहा है। तो इस तरीके से रीतिमुक्त काव्यधारा की बात हम लोगों ने कर ली। और फिर आगे जो कक्षा होगी वो कल आपको मिलेगी और इसी पर आधारित आज रात में नौ बजे लाइव कक्षा में हम लोग मिलेंगे। हमारा जो नया बैच है उस नया बैच में अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं। शून्य से शिखर तक जो हमारा स्लोगन है वो मैं यही मानकर चलता हूँ कि जो भी कैंडिडेट हमसे जुड़ता है उसको साहित्य कुछ भी नहीं आ रहा है, मेरे लिए वो शून्य है, वो साहित्य का मतलब कुछ नहीं जानता है, मैं ये मानकर चलता हूँ। और उस शून्य से लेकर आपको शिखर तक पहुँचाते हैं, यानी इतना ज्ञान आप तक हो जाएगा कि आप किसी भी स्टेट की कोई भी परीक्षा में आप बैठें, साहित्य में आप पीछे नहीं रहेंगे। कोई भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा जो आपने ना पढ़ा हो। यहाँ पर हमारे यहाँ क्यों ज्वाइन करें करें उसका कारण देखिए। ज्वाइन इसलिए करें क्योंकि प्रतिदिन सुबह आपको 10 बजे पीडीएफ नोट्स दिया जाएगा, प्रतिदिन ढाई बजे वीडियो लेक्चर दिया जाएगा, प्रतिदिन 9 बजे लाइव कक्षा दी जाएगी। पूरे सप्ताह कोई अवकाश नहीं होगा। बैच की समय सीमा परीक्षा तक होगी और कक्षा के लिए समय का प्रतिबंध नहीं। लेक्चर बाद में भी आप देख सकते हैं। जितना एक सप्ताह में पढ़ाया जाएगा उसका साप्ताहिक टेस्ट सीरीज रविवार को होगा। हमसे जुड़ने के लिए आप इस दिए गए नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी आप ले सकते हैं। बाकी हम लोग फिर मिलेंगे रात में नौ बजे लाइव कक्षा में। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। आपने समय दिया, वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।